तो स्वागत है आपका इस बुलेटिन में मैं आपके साथ तैसिन फात्मा आया खबरों की शुरुबात करते हैं और सबसे पहले बात हमीरपूर की करते हैं अमीरपूर में कोविट नियमों की धच्या उड़ाई गई है पंचाज चुनाओ के चुनाओ चिन वित्रन में यहाँ पर भीड उंगडे और धच्या उड़ी है नियमों की सिंबल वित्रन के दौरान घोल लापरवाही दिकी सैक्डो मीदवार एक साथ कलेक्टरेट पहुच आज लॉक्डाउन है लॉक्डाउन के दौरान इस तरीके की लापरवाही कई सवाल खड़े करते हैं तस्वीर यह हमीरपूर की है तो कोरोना की चेन तोड़ने के लिए यूपी में आज लॉक्डाउन बिना वज़ा घर से बाहर निकलने की इजासत नहीं है सोवा सुबा साथ बजे अनलॉक यूपी होगी लक्डाउन में 24 घंटे के भीतर 5913 पॉजिटिव केस सामने आये हैं आयोध्या में राम नवी पर उस्वा नहीं होगा तो लॉक्डाउन का पुर्जोर असर देखने को मिला चौतरफा पुलीस प्रिशासन ये दिखी लेकिन लोग घर में ही दुपके रहें क्यूंकि कोरोना का खत्रा बढ़ रहा है इसको देखते वे ये फैसला लिया गया और लोगों को भी समझने की बहुत जादा जरूरत है उतरफिर देश में कोरोना संक्रमन की रफ्तार तेजी से बंड लगी इसकी चेन को तोडने के लिए पुरिराज में रविवार यानि आज टोटल लॉगडाउन लगाया गया गोरापूर अलिगर लकनओ मेरट आगरा की तस्वीर आपके सामने है जहां पर विकेंड लॉगडाउन का सक्ती से पालन किया जा रहा है प्रशासन पूरी तरीके से मुस्तैद है और इसका पालन कराने के लिए सरकों पर तैनाथ है कोरोना संक्रमन लगतार बलबरा है कोरोना का ये स्ट्रेंड भयावा है जिसको देखते वे सरकार ने बड़ा फैसला विकेंड लॉगडाउन का लिया है उत्यप्रदेश में रविवार को लॉगडाउन लॉगडाउन के समय सरकों पर सन्नाटा पसरा दिखाए दिये तो निलेश चोहान समधाता लकनओ से जुड़ गए है और आलोक माल वे प्रयागरास से जुड़ गए है जानकारी देने के लिए तो सबसे पहले मैं निलेश आपके पास जाओंगी राजधानी लकनओ की क्या स्तिती रही पूरे दिन कि फात्मा बिल्कुल आपको बता दूँ कि 35 गंटे का जो लॉक्डाउन पूरे उस्तर प्रदेश में लगाया गया है उसका ब्यासर राजधानी लखनों में देखने को मिल ला है वहीं अगर हम बात करें 35 गंटे के लॉक्डाउन को लेकर तो कहीं न कहीं राजधानी में नगन निगम और जिला प्रसासन की टीमें सड़कों पर उत्री हुई है करीब 500 टीमें अलग अलग नगन की गठित की गई है जो राजधानी के विविन हिस्सों में जाकर सेनिटाइजेशन का काम करेंगे दस बज़े से अभियान दसनब्बे चौरह से सुखिया गया था उस समय मंडला रजत कुमार वहां पर मौजूद थे लखनों की प्रभारी डीम मौजूद थी वहां पर उसके लावा नगर आई अजयदिवेदी के रित्रत में टीमों को वहां से रवाना किया गया है ताकि जो कंटेन्मेंट जोन है राजधानी के वहां पर सेनिटाइजेशन का काम कराया जा सके वही अगर हम बात करें राजधानी के स्वास्त वेवस्थाओं की तो राजधानी में वेवस्थाओं देने के तमाम बड़े दावे किये जा रहा है अला कि आज भी तमाम अस्पतालों की तस्वीरे सामने आई है जहां पर आक्सीजन की कमी है आक्सीजन की मारा मारी चल लह कि कमी जो ओर यह ठीक है लेकिन काला बाजारी जो करेगा उस पर सक्त कारवाई होगी योग आदितनात की तरफ से निर्देश दे दिया गया है देखें सीम के सक्त आदेश हैं उसके बावजूद भी जो अधिकारी हैं वो कही न कहीं जमीनी इस तर पर नहीं उतरते हैं जमीन पर उतर कर निर्चण नहीं करते हैं जिसका नतीजा है कि जो आक्सीजन की काला बाजारी करने वाले माफिया हैं वो कहीं न कहीं राजदानी ल प्रोटोकॉल है उसका पालन करते हुए पुलिस दिखाई दी पब्लिक हलाकि सड़कों पर ना के बराबर दिखाई दी जो एकका दुखका लोग निकल लहते पुलिस उनसे भी पूस्ताज कर रही थी जो वेवजह ही निकले थे उनके चालानी कारवाई भी की गई तो कि जो बड़ी बाजार हैं उनको हम डेट टू डेट बंद करेंगे किसी बाजार को पांस दिन के लिए बंद किया गया किसी बाजार को साथ दिन के लिए पूरी तरीके से बंद कर दिया गया ब्यापारियों ने साथ तोर पे अपनी तरफ से कहा है कि सरकार के साथ वो पूर प्रिशासन वहाँ पर मुस्ताइज राग्राज के लोग जगा जगा पर जगा जगाँ पर जो खरीदारी के लिए जोन बनाए गया है वहाँ पर निकले हैं इसके बाद दिन भर घर से बाहर नहीं निकले हैं अब शाम भलने को आई है अब शाम को जरूरी समानों की दुकाने कुलने का समय है और जब दुकाने खुलेंगी तो लोग अपने घरों से निकलेंगे और समान करिकतर वापस चले आएंगे जो संगम नगरी प्रियाग राज के लोग हैं कोरोना की बढ़ती जो तादाद है उसे देखते हुए अब प्रशासन का साथ देने का मन बना लिये हैं और उसके साथ ही वह जगा जगा पर अपने समानों को खरिकते हैं घर के अंदर चले गए हैं अगर हम प्रशासन की बात लिए और निगम की एक सो आट टीमें हैं वो निकली हुए हैं जगा जगा सेनिटाइशन का काम कर रही हैं इसके साथ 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 जो मंदला यूप के सज्ट्राइब वह भी सलकों पर निकले हैं उन्होंने मंपोड़ गंच के इलाके के पुरी तरह से सीच करने की कोशिश की लेकिन यह सारी प्रक्रिया होनी चाहिए लेकिन टेस्टिंग कांटक्ट ट्रेसिंग और वक्सिनेशन पर जोर कैसे दिया जा रहा है मापर जी फातिमा जैसे हमारी सुबह यह आप से बात हुई थी तो हमने बताया था आपको कि मोटलाल नहरू मेडिकल कॉलेज में जो वैक्सिनेशन कमो किसंटर है वहां बेलकम मेली थी तो इसके बाद प्रशासन जगा है उसने लोगों को अवेर करने का प्यास किया है जो सलक प रहे हैं और सलकों पर सुनाया जा रहा है कि लोग वैक्सिनेशन के और ज्यादा ध्यान दे तभी अपने को और सामने वाले को कुरोना से बचाया जा सकता है मेरेट में अगर सिती की बात किया जाए कि अभी भी लोगों के अंदर धार बना हुआ है अभी भी लोग घरों में है लोग और यह पहनी बार सुखा दनुभूती हुई है यह जब लोगडाउन के बाद पुलिक को खासी मशक्कत नहीं करनी पर लिए लोगडाउन का पालन करवाने के लिए वो अलग बात है दोपहर में एडी जी पूरे शहर का दौरा करने निकले ते जो कुछ एकका दुखका लोग घूबते वे सबक पर मिलेते उन्हें समझाया गया उनको पूछा गया किस कारण से निकले है और मैं आपको बता दू कि मा करोना की चैन तोड़नी कितनी आवशक है मैं आपको बता दू कि शैनिवार को यहां पर सर्राफा एसोसियेशन ने खुद एक दिन का सेल्फ लॉगडाउन लिया था बजार बन कराया था और आज बजार बन दे और सौमवार को फिर साप्ताइब बन दी है तो अब आम आद बता हूं मंदिरों में और दूसरी जगाओं पर जो लोग जा रहे थे वो खुद सेल्फ डिसिप्लिन के तहत पाती में अपने घर पर बैचे हुए ठीक है आपके पास लोटेंगे गौरव में आपसे जाना चाहूंगी क्योंकि रमजान का महीना है और ऐसे में कई तवार चल रहे हैं इसके मद्दे नजर प्रशासन कितना मुस्तहद है मजड़ों में क्या लोग जा रहे हैं या फिर घरों में ही बैठे हुए है कि गौरव गौरव आप सुन पा रहे हैं जी विकुल गौरव क्योंकि तहवार का सीजन है और ऐसे में रमजान का महीना भी और रोजा भी खुलने वाला है बात अगर लोग की करें नमास के दौरान क्या कोई लोग यहाँ पर निकलता हुआ आया मजड़ित में जाता हुआ नजर आया जिसे पुलीस पर शासने समझाया हुआ की जारी है और लोगों को भी बहुत जार समझना होगा गारव शुक्रिया आलोक मालवे आपका भी शुक्रिया केके शर्मा आपका भी शुक्रिया निलेश बने रही है आपके पास स्लोटेंगे सिदह आपको बताते हैं कहां कितने कोरोना के केस मिले है ग्राफिक्स के जरी आप थोड़ी जानकारी लिए लखनओ में कोरोना के 5913 नए केस मिले है प्र्याग राज की अगर बात किया जाए तो कोरोना के 1977 नए केस पाए गए हैं कानपूर नगर में कोरोना के 1826 नए केस मिले हैं, वारांसी में 1664 नए केस मिले हैं, मेरट में भी कोरोना के 748 नए केस मिले हैं, गोरकपूर में भी कोरोना के 723 नए केस मिले हैं, वहीं जासी में भी 703 कोरोना के केस मिले हैं, मुरादाबाद में 663 कोरोना के नए केस मिले हैं बलिया में कोरोना से 508 लोग संक्रमित हुए हैं, गौतम गुद्नगर में भी 402 कोरोना के केस मिले हैं, गाजाबाद में भी 250 कोरोना के नई केस पाए गए हैं तो कानपूर से रमन गुपता लाइब जुडगे हैं, निलेश लगातार मेरे साथ जुड़े हुए हैं, कानपूर के अगर बात किया जाए, रमन कानपूर की स्थिती क्या है, क्यों वहाँ पर कोरोना इसकदर हावी हो रहा है, वजा क्या माने इसकी कानपूर में सामने आए, लेकिन जिस तरह से केस लगातार बढ़ लाए है, चौविस घंटे की बात की जाए, तो करीबन उनिस सो से ज्यादा केस कानपूर में सामने आए, जिसके बाद जो हालात बेहत गंबीर हैं, संडे को आज जिस तरह से लॉक्डाउन लगाया गया है, लोग अब इतने चिंतिद हैं कि अपने घरों पर हैं, क्योंकि जो स्वास्त सेवा हैं कानपूर में, वो पूरी तरह से धड़ाम हो गई है, ना ही कानपूर के सेमो फोन ना ही जिला अदिकारी फोन उथारें, ना ही कोई भी बड़ा अदिकारी कुछ भी बोलने को तयार हैं, और सबसे बड़ी बात ये है कि जो सरकारी अस्पताल हो या प्राइवेट अस्पताल, किसी में भी बैट की सुविधाया नहीं हैं, और जो अक्सिजन सिलेंटर्स की सरकार गंबीर हैं लेकिन प्रशासन गंबीर नहीं हैं? जो मरीज होस्पिटल्स जा रहे हैं, हमने एक वीडियो भी दिखाया था, जिसमें कि एक मरीज को जो सिलेंडर लगाया गया था, वो कही न कहीं पूरी तरह से धराम था, उसमें कोई भी ऑक्सिजन नहीं था, पारी से भरा हुआ सिलेंडर था, जो वीडियो में भी बोल र जारी की जा रही है, किसी तरीकी की कोई धानली नजर आ रही है? लेकिन जो काला बजारी लोग कर रहे हैं, वो कहीं न कहीं आप एक पला चिंता का भी सहफात में हैं, बिल्कुल बिल्कुल इस पर प्रशासन को बहुत जादा ध्यान देनी की ज़रूयत है, निलेश वहीं अगर लकनों की बात किया जाए, राज़ानी लकनों की सिती क्या ह अगर मेडिकल विवस्थाओं की बात किया जाए तो? जी न कहीं अभी भी हिला हवाली कर रहे हैं, अपने दफ्तरों से बाहर निकलना नहीं चाहा रहा है, जिसका नतीजा है, चाहे वो गैस की काला बाजारी का मामला हो, या फिर अस्पतालों में मरीजों को भरती ना किये जाने का मामला हो, समय पर एम्बुलेंस ना उपलद क किये जाने का मामला हो, या फिर समसान घाट में प्रॉपल लकडी की बेवस्थाना हो, इन तमाम चीजों को लेकर जो अधिकारी है, वो अभी भी पूरी तरीके से लापरवा है, जिसका नतीजा है कि इन अधिकारी की लापरवाही से, आए दिन दो चार लोग अपनी कर रहे हैं, यहाँ पर लोगों के सामने काफी दिक्कते भी आ रही होंगी निले, इस आपके पास लोटेंगे, मुविन जालाउन से जुड़ गए हैं, जानकारी देने के लिए, जालाउन की, तो अगर जालाउन की स्तिती की बात किया जाए, मुविन, तो वहाँ पर अगर medical infrastructure की बात किया जाए, तमाम टेस्टिंग की बात किया जाए, treatment की बात किया जाए, तो कैसी वहाँ पर दुरुस्त है, या फिर लापरवाई वहाँ पर भी देखी जा रही है, मुविन, आपको आवाज मिल रही है मेरी? चलिए, मुझे लगता है, संपर्क नहीं हो पा रहा है, मुविन से दुबारा संपर्क करेंगे, जानकारी लेंगे जालाओन की, लेकिन कानपूल ये चलते हैं, रमन गुपता, कानपूल थूड़ा congested नगर है, वहाँ पर lockdown का पालन कराना प्रिशासन के लिए एक चुनोती भराय तो किस सरीके से प्रिशासन वहाँ पर मुस्तैद है? मुबेन के पास जाओंगी, मुबेन जालाओन की सिति कैसी है? मैं आपको बता है उसको देखते हूँ जन पर जालों मैं साब लॉकडाउन का असर देखा जा रहा है मेरे पीछे आप तद्वीरों में साब देख सकती है कि यहां पर बिल्कुल सन्नादा परसा हुआ यहां पर कोई भी ब्यक्ति अपने घरों से नहीं लिकाला और नाही पर यहां पर जाकर उन्होंने रहा है रहा है लेकिन लोगों के बीच क्या जागरुकता फैल रही है कोरोना को लेकर क्या लोग समझ रहे हैं कि लॉक्डाउन लगा हुआ है उन्हें बाहर नहीं निकलना है कि अगर लॉक्डाउन जी बात करें तो लोगों में बहुत सहने हुए कि ऐसा ना जो पिछली एक साल पहले हमने जो लॉक्डाउन का द्रस देखाता हुए फिर दुवारा देखने को मिले इसके देखते हुए लोगों में काफी घरार समयसूस है और जो भी भारते लोग आ है लोगों पर लॉक्डाउन का देखिए बिल्कुल आपको बता दू कि जो 35 घंटे का लॉक्डाउन लगाया गया जिसको विकेंड लॉक्डाउन के नाम से भी जाना जा रहा है अगर इस हम लॉक्डाउन की बात करें तो इस लॉक्डाउन में साब तोर पर ये कहा जा सकत हैं क्योंकि वर्थ 2020 में जब उत्तर प्रदेश में लॉक्डाउन लगा था तो तमाम ऐसे मजदूर वर्ग का तबका था जो अपने खाने पीने की चीजों को लेकर भी सहम गया था उनके सामने परिवार बाने की एक बड़ी समस्या आ गई थी इस बार जो वीकेंड लॉक् के दौरान जो पीडित लोग हैं उनको भरन को उसन भत्ता भी देने की बास सरकार के दौरा की गई है अगर आज के दिन किसी की साधी विवा का समारो है तो ऐसी स्थिति में मुख्यमंतरी के तरफ से यह भी साप निर्देश दिये गए कि 50 की संख्या में ये समारो को भी सं असमंजस भरा संदेश समाज में था उसको भी दूर किया गया है कहा गया है कि अंतिम संसकार में 20 लोगों को साथ निलेश आपका शुक्रिया रमन गुपता आपका भी शुक्रिया मुवीन आपका भी शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए फिलहाल इस बुलेटन में इतना ही आप बने रे न्यूजवन इंडिया के साथ, नमस्कार.